आखिरकार सिवशेना के MLA, श्रीनिवार स्वांगा को महाडा के लोटरी में घर मिल गया नमस्कार, मैं हूँ वरुन सिंग और आप देख रहे हैं Square Feet India का YouTube चैनल गुरुवार को महाडा के 8,984 घरों का यह 8,984 घरों की लोटरी हुई इन लोटरी के Applicants में सिवशेना के पाल घर के MLA, श्रीनिवार स्वांगा भी थे और उन्हें गुरुवार की लोटरी में घर मिल गया है उन्होंने दो जगह पर अप्लाई किया था, थाने और नवी मुंबाई में नवी मुंबाई में नहीं दाल गली पर थाने के काविसार में उन्हें घर मिल गया यह घर और्विया बिल्डिंग में है, जो घर उन्हें लगा है, वो घर सात्वे मंजिल पर है इस घर की कीमत अगर मैं कहूं तो 17,98,000 से 20,00,000 के बीच में है और घर का एरिया 400 स्क्वार फिट से 440 स्क्वार फिट के बीच में है आपको मैं पता दूँ कि महाडा के कौंकन बोर्ड ने 8,984 घर की लोटरी गुरवार को की जिसके लिए उनके पास 2,46,650 आप्लिकेशन आये थे लोटरी रहो गई और उसने बहुत सारे लोगों को घर लगा इसी वीच में खुशी की खबर एक MLA के लिए है जिन्होंने MP MLA कोटा में अपलाई किया था घर दरसल शिनिवास वांगा पाल घर जो कुचरात के बॉर्डर से जुड़ा है वहां रहते हैं और वहां से उन्हें मुंबई जब काम के लिए आना होता था अभी आमदार निवास यानी MLA होस्टिल नहीं है और बन रहा है तो उन्हें किराय के घर लेना पड़ता था और किराय मुंबई के तो हर कोई जानता है MLA के लिए भी महंगे थे ऐसा उनका कहना था उन्हें हमसे ये बात खुद कही थी और उन्होंने महाडा के लोटरी में घर के लिए अपलाई किया था कहा था कि अगर नजदीक आ जाओंगा मुंबई के तो काम करने में आसान होगी और मुंबई के नजदीक थाने के कावेसार में उन्हें ये घर मिल चुका है जिसकी कीमत मैंने आपको कुछ देरे पहले बताई कि 17,98,000 से 20,000,000 के बीच में है और एरिया भी मैंने बताया 400 से 440 कौई फिट के बीच में है आम तोर पर अगर 440 कौई फिट का थाने के गोड बंदर रोड पर अगर कोई घर लेने जाए तो जिस क्रीमत पर ये घर मिला है उससे दो गुना कीमत पर जरूर ही मिलेगा पर महाडा के घर अफोरडिबल होते हैं महाडा के घर महंगे नहीं होते हैं पर के ट्रेट से कम होते हैं इसलिए लाखों लोग अप्लाई करते हैं और इन लाखों लोगों में से आज 8,984 लोग मुस्कुरा रहे हैं क्योंकि गुरुवार को जो लॉट्री हुई उस लॉट्री में उन्हें घर मिल चुका है और आने वाले दिनों में हो सकता है कि मुंबई में भी लॉट्री हो और मुंबई में भी जिन्हें घर लेने की इच्छा है जिन्हें घर लेने की ख्वाईश है वो घर ले पाएंगे effort कर पाएंगे क्योंकि महाडा हो सकता है आने वाले दिनों में मुंबई में भी lottery करेगी इसी के साथ साथ एक बहुत बड़ी खबर ये भी है कि महाडा से ही जुड़ी है कि महाडा ने मोतिलाल लगर जो है western suburbs में गोरे गाओं में वहाँ पर redevelopment के लिए tender float कर दिया है दर असल कुछ बासत लाग यानि 6.2 million square feet ये area है और इसका redevelopment करना है उसके लिए tender float किया है वहाँ पे कुछ 3717 local tenements है यानि जो घर है अच्छे घर वने है वो है उसके लावा 1600 approximately महाडा के अंदाज़े के हिसाब से slums है shanties है इनको redevelop करना है और इसके लिए वो आप कोई builder ढूण रहे है ऐसा builder जिसने पहले भी ऐसे कुछ काम किये हो और महाडा को जो fsi बचेगा इनको rehabilitate करने के बाद rehab component के बाद उसके अलावा जो reservations है उसको भी पूरा करने के बाद जो fsi बचेगी उन fsi को पूरा करके जो आएगा fsi उसमें से जो महाडा को सबसे ज़ादा fsi देगा उस builder को महाडा यहाँ पे नियुक करने वाले है महा के लोगों के मन में थोड़ा असंतोश है वो कह रहे है कि कोट में इस चीज को लड़ेंगे महाडा ने उनसे consult नहीं किया पर आगे क्या होगा यह तो कुछ दिन बाद ही आपको पता चलेगा यहाँ पर भी घर बनेंगे और जो घर बचेंगे fsi जो महाडा को मिलेगी महाडा उन घरों का लोटरी करेगी मुंबई के गोरे गाओं मोतिलाल नगर में भी तो लोटरी से जोड़ी यह बहुत बड़ी ख़वर है आप लोगों को तक हम पहुचा रहे हैं squarefitindia.com यह एक real estate news website है और यह squarefitindia का youtube channel है हम आपके पास इस channel और हमारे website के जरिये real estate जगत से जोड़ी हुई महाडपून खबर लेकर आते हैं यदि आपको यह वीडियो पसंद आये तो चैनल को सब्सक्राइब कीन दियेगा आप हमारे वीडियो को like, follow और share भी कर सकते हैं इसके लावाँ जादा जानकारी के लिए आप squarefitindia.com पर भी विजिट कर सकते हैं यह वीडियो देखने के लिए आपका धर्नेवाद